19 नॉम्बर 2019 ग्रहराज मंत्री नित्यानेंद राय ने लोकसभा में बताया कि 2021 की जनगर्णा 16 भाशाओं में होगी उन्हों ये भी बताया कि जनगर्णा की पूरी प्रक्रिया में करीब 8,754.23 करोण का खर्चायेगा इस बार डेटा कलेक्शन दो चरोणों में किया जाएगा अपरल से सितंबर 2020 तक हाउज इस्टिंग और हाउजिंग सेंस और 29 जनवरी 2021 तक जनगर्णा यानि लोगों की गिंती होगी इसके बाद 1 मार्च से 5 मार्च के बीच जमा हुआ जो डेटा है उसकी प्रोसेसिंग की जाएगा यह सब तो हो गया भाशन असली मुद्दा ये है कि ये जनगर्णा होती क्यों है कम होती है और इसका पूरा प्रोसेस क्या है इस वीडियो में हम आपको यहीं बताएंगे जनगर्णा जिसे अंग्रेजी में सेंसेस कहते हैं आजाद भारत में पहली बार 1951 में हुई है इसके बाद हर 10 साल में जनगर्णा होती है आपने सुना होगा सेंसेस 2001 सेंसेस 2011 और सोचा भी होगा कि इतने लोग पैदा होते हैं हर साल इतनी जाने जाती है ऐसे में तो हर साल सेंसेस होना चाहिए लेकिन जनगर्णा में सिर्फ लोगों की गिंती नहीं होती है इसके जरिये लोगों की आर्थिक स्थिती, उनकी सिक्षा, घर और घरेलू सोविधाएं, जन्मदर्म, म्रत्युदर, भाशा, धर्म, जाती हैं आलग-अलग एक इलाकों में पलाएं जैसी कई जरूरी जानकारियां इखटा की जाती है इसमें टाइम जो लगता ही है, पैसा भी मज़े के खर्च होता है इसलिए दस साल में एक बार जन्गर्ना होती है जन्गर्ना की और हिस्ट्री खंगालें, तो इसे दो भागों में बटा जा सकता है आजाजी से पहले और आजादी के बाद, किसी भारती शहर की पूरी जन्गर्ना सबसे पहले 1830 में हुई थी और यह शहर अब बांगला देश में है, वहां की राजधानी धाका तब धाका में जन्गर्ना हेंडरी बॉल्टर ने करवाई थी यह जन्गर्ना में सेक्स, उम्र, घर जैसे चीजों की जानकरी लोगों से ली गई थी 1886, 67 में देश के अधिकतर हिस्सों में लोगों की गिंती की गई जिसे 1872 के सेंसेस के तौर पर भी जाना जाता है 1881 के बाद से हर एक 10 साल पर भारत में लगातार सेंसेस हुए है आजादी के बात के इतिहास की बात करें तो भारत में सेंसेस एक्ट 1940 और 1990 के सेंसेस नियमों के तहत पूरा किया जाता है Census के डेटा का इस्तमाल केंद्र और राज सरकारें पॉलिसियां बनाने के लिए करती है लोगसुभा विधान सबा के साथ ही स्थानी इस्तर पर होने वाले चुनावों में रेजर्वेशन के लिए भी Census के डेटा का इस्तमाल किया जाता है केंद्री ये ग्रह मंत्राले जन्गर्णा के पूरे प्रोसेस और उसके डेटा को मॉनिटर करता है ग्रह मंत्राले के रहे स्ट्रार जन्रल और जन्गर्णा आयुक्त के आफिस के हाथ में ही इसकी पूरी जिम्मेदारी होती है इस तरह 2021 में होने वाले census के सर्वे सर्वा होंगे अमिश्या अब आते हैं process पे कि कैसे होती है जनगर्णा देखिए सबसे पहले जनगर्णा के लिए सवाल तै किये जाते हैं नाम, उम्र, लिंग, सिक्षा, कमाई, कमाई का जर्या, बेसिक सवाल है इसके लावा और भी सवाल होते हैं सवाल तै होने के बाद उन्हें forms की रूप में print किया जाता है सरकारी कर्मचारियों को चुना जाता है उन्हें proper training दी जाती है अब ये कर्मचारी सवालों की परची लेकर घर घर जाते हैं आपके घर आते हैं घर वालों से पूछ कर सवालों वाला form भरते हैं सेंसेस जूटी में लगें लोगों के पास एक appointment letter और identity card भी होता है जो इस बात का सबूत होता है कि वो जनगरना के काम से आपके घर पे आए हैं आप उनसे उनका identity card दिखाने को भी कह सकते हैं अगर जरा भी शंका होते हैं जनगरना के लिए हर घर से दो form भरे जाते हैं इसमें सबसे पहले housing census होता है इसमें घर, घर के उपयोग, पीने के पानी और शौचाले के उपलबता, बिजली, संपत्ती, आदी से सम्मंदित सवाल होते हैं इसके बाद राश्ट्री जन संख्या रेजिस्टर से सम्मंदित सवाल होते हैं इस section में भी इसी तरह कई जानकारियां मांगी जाती हैं अब सवाल ये कि data जमा होने के बाद क्या होता है देश के 15 शहरों में data processing center बने हुए हैं इस तकनीक में computer हां से लिखे text को पढ़कर, scan करके उसे computerized text में बदल लेता है भारत में इस technology का इस्तेमाल पहली बार 2021 की जनकरना में किया गया था उस वक्त इसे धुनिया बर के census के लिए benchmark माना गया अब आप कहेंगे इतना तीन जाम कर रहे हैं धेरो, form, इत्ते, घर जानना, इससे बहतर कोई app न बना दी जाए डिजिटल इंडिया का जमाना भी है तो ग्रह मंत्री अमें शाह ने आपकी सुन ली है कुछ हट तक 18 नॉवंबर को बताया कि इस बार जनकरना में mobile app का भी इस्तेमाल किया जाएगा इसमें डिजिटल तरीके से डेटा उपलब्ध होंगे वहीं से जुड़े सवाल पर ग्रहर राजमंत्री नित्यानन राय ने लोकसुभा में बताया कि इस बार डेटा कलेक्शन के लिए मिक्स्ट मोड का इस्तेमाल होगा डेटा कलेट करने निकले करमचारियों को सुविधा दी जाएगी या तो सीधे एप के जरीए डेटा जमा करें या फिर पेपर वाला फॉर्म भरवा कर इसे mobile app पर अपलोड करें अब एक नजर पिछले यानि 2011 के सेंसेस पर डाल लेते हैं 2011 की जनगर्णा में कुल 29 सवाल पूछे गए थे इसके मताबिक विश्व की कुल आबादी की 17.5 पीज़ी जनता भारत में रहती है 2001 की जनगर्णा में या अकडा 16.8 पीज़ी था 2011 की जनगर्णा के मताबिक भारत की आबादी एक अरब 21 करोन है उत्तर प्रदेश करीब 20 करोन लोगों के साथ देश में सबसे अधा अबादी वाला राज है और सिक्किम करीब 6 लाक लोगों के साथ सबसे कम अबादी वाला राज है 2011 में ही पहली बार NPR, National Population Register, राश्ट्रिय जनसंख्या रजिस्टर तयार किया गया था इसे 2016 में सरकार ने जारी किया था अब जो 2021 की जनगर्ना होनी है वो देश की सोलवी और आजादी के बाद आठवी राश्ट्रिय जनगर्ना होगी इस जनगर्ना में कुल 34 सवाल पूछे जा सकते हैं जो कि पिछली जनगर्ना से 5 जादा होंगे ये पहली ऐसी जनगर्ना होगी जिसमें लोगों से पूछा जाएगा कि उन्हों इंटरनेट का एक्सेस है या नहीं इस सेंसेस में आजाद भारत पहली बार अन्य पिछले वर्गों OBC से सम्मंदित आंकड़े भी जमा किये जाएंगी ये पहली बार होगा जब जनगर्ना की आंकड़े एक मुबाइल एप के जरीए जुटाए जाएंगे 2021 की जनगर्ना धुनिया की सबसे बड़ी डेटा एक्सेसाइज होगी इसे 33 लाग करमचारी मिलकर पूरा करेंगे इस बार जनगर्ना में लोगों की आबादी तो की नहीं जाएगी साथ ही लोगों की सामाजिक आर्थी डेटा भी जमा किये जाएंगे जम्मू कश्मीर, लद्दाग, उत्तराखन और हिमाचल प्रदेश के बर्फ पासे प्रभावित इलाकों में 11 सितंबर से लेकर 30 सितंबर 2020 की बीच जनगर्ना की जाएगी यहाँ पर रिवीजन डाउड एक से 5 अक्टूबर के बीच होगा आखरी में सबसे बड़ा सवाल डेटा सिक्यूरिटी का जिस पर पिछले काफी समय से बहस भी हो रही है फेस्बूक और वाटसैप जैसे सोशल मेडिया प्लेटफॉंस पर सरकारों की कड़ी नजर है कि कहीं वो यूजर के डेटा का गरत इस्तमाल तो नहीं कर रहे है सरकार आदी अपने उपयों के लिए कर सकती है जाच वगेरा में माने सिर्फ और सिर्फ सरकार ऐसा ही हो तो अच्छा भी है यह पूरी जानकारी आपके लिए जुटाई थी हमारे साथी आदित दिने आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं बाकि यह वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो मारे पेश को लाइक करें यूट्यूब पर देख रहे हैं तो मारे चैनल को सब्सक्राइब करें इसके लाब आप हमें इंस्टागराम और ट्विटर में भी फॉलो कर सकते हैं शुक्रिया